देखिए 26 मई 2014 को हिंदुस्तान में एक ऐतिहासिक घटना घटित होती है। केंद्र में जो एक सरकार आती है, भारतीय जनता पार्टी की सरकार आती है, जो कि वास्तव में आरएसएस के द्वारा संचालित हो रही है, ये सरकार तीन पैरामीटर्स पे चल रही है। पहला पहला पैरामीटर है ब्राह्मणवादी मनुवादी व्यवस्था के द्वारा संचालित हो रही है। दूसरा पैरामीटर्स है कि नाजी और फासिज्म की विचारधारा पे संचालित हो रही है। और तीसरा है कि इन दोनों के साथ वो कॉरपोरेट संस्कृति, कॉरपोरेट कल्चर, कॉरपोरेटों के जो हित है उसको पुरजोर तरीके से सामने ला रही है। और इन दोनों नाजी फासिज्म और जातिवाद और ब्राह्मणवाद इसकी आड़ में कारपोरेट हित की पूर्ति कर रही है। लोकतांत्रिक मूल्यों से भले चुन करके आई है, लेकिन एक डेमोक्रेटिक डिक्टेटरशिप, लोकतांत्रिक अधिनायकवाद की प्रक्रिया को आगे बढ़ा रही है। इसके पश्चात आप देखेंगे कि अकादमिक जगत से लेकर के जितने भी आईसीएचआर हुए, FTII हुआ या आईसीसीआर हुआ और आईआईटी हुआ, जितनी भी जगहों पर हैं वहाँ अकादमिया में कमतर लोगों की नियुक्ति हो की जाती है। अब फासिज्म की एक विशिष्टता होती है कि ये जितने भी कल्चरल संस्थान होते हैं, जितने भी सोशल साइंस के संस्थान होते हैं, आर्ट के संस्थान होते हैं, यहाँ पे कमतर लोगों की नियुक्ति करके उसकी स्वायत्तता को नष्ट करते हैं। जो अनबायस्ड रिसर्च है उसको रोका जा सके, क्योंकि ये अनबायस्ड रिसर्च कहीं ना कहीं इनकी पॉलिटिक्स को सामने ले आता है, तो सबसे पहले उसको कंट्रोल करने की कोशिश की जा रही है। इसी के साथ एक जो है हिंदू राष्ट्र, वो भी बनावटी हिंदुत्व और बनावटी हिंदू राष्ट्र, जो एक्चुअल में हिंदुत्व के प्रमुख स्तंभ थे महात्मा गांधी, इनको इन्होंने मार दिया सन 48 में, इसीलिए मार दिया क्योंकि उनका नैतिक प्रभाव इतना ज़्यादा था कि जब तक वो जिंदा रहते हिंदुत्व की राजनीति को जो है वो बढ़ाया नहीं जा सकता था, क्योंकि वो तो एक विविध वर्णी बहुलतावादी हिंदुत्व की राजनीति के समर्थक थे। तो उनका जनमानस में इतना नैतिक प्रभाव था कि इन्होंने अगर इनको हिंदू राष्ट्र की जो है राजनीति, हिंदुत्व की आड़ में हिंदू राष्ट्र की राजनीति को आगे ले जाना है तो उनको मार देना है, तो उनको उन्होंने मार दिया। अब इसके पश्चात एक बनावटी हिंदुत्व की राजनीति की आड़ में हिंदू राष्ट्र को स्थापित करने के लिए इस देश की जो एक्चुअल वास्तविक तासीर है उसको नष्ट करने का प्रयत्न किया जा रहा है। तो एक तरीके से देखा जाए तो पूरे हिंदुस्तान में इस समय एक सफोकेशन का माहौल है, एक डिक्टेटरशिप का माहौल है, और इसके विरुद्ध छात्र, नौजवान, अकादमिक जगत के लोग इकट्ठा हो रहे हैं, एक जगह एक मंच पे आ रहे हैं। प्रतिरोध उस इकट्ठा होने की प्रक्रिया में एक जो है प्लेटफॉर्म है, एक पड़ाव है, और ऐसे कार्यक्रम होते रहने चाहिए, क्योंकि इन्हीं कार्यक्रमों के माध्यम से इन लोगों की जो फासिज्म की राजनीति है, ब्राह्मणवाद की राजनीति है, इसको आम जनता के सामने लाया जा सकता है।